तो बच्चों आज की इस वीडियो के अंदर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा chapter 15 हमारी class 6 science का। और यार इससे पहले वाले चैप्टर्स की वीडियो मैंने मेरे चैनल के ऊपर अपलोड कर दी है और अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप उन्हें जाकर ज़रूर से चेक कर लेना। तो यार आज के हमारे चैप्टर का नेम है air around us, यानी कि जो हमारे आसपास हवा है हम उसके बारे में आज पढ़ने वाले हैं। तो चलो दोस्तों अपने आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Chapter 15 Air Around Us. We have learnt in chapter 9 that all living things required air, but you have ever seen air? तो बच्चों यहाँ पे आप सभी से बताता भी है और क्वेश्चन भी पूछता है कि भाई जो हमने अपने चैप्टर 9 के अंदर स्टडी किया था कि जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हमारी अर्थ के ऊपर हैं उन सभी को हवा की ज़रूरत होती है, एयर की ज़रूरत होती है जिंदा रहने के लिए। तो यार क्या कभी आपने हवा को देखा है अपनी आंखों से? You might not have seen air, but surely you must have felt its presence in so many ways. आपने कभी हवा को देखा नहीं लेकिन इसको महसूस जरूर किया होगा अपनी लाइफ के अंदर बहुत बार। You noticed it when the leaves of the tree rustle or the clothes hanging on a cloth line sway. और यहाँ पे आप सभी को बताता भी है कि जब कभी आपको पेड़ों के पत्ते हिलते हुए दिखाई देते हैं और जो आपने कपड़े अपने बाहर सुखा रखे हैं वो भी हिलते हुए दिखाई देते हैं तो आप सोचते हैं कि बाहर हवा चल रही है। Pages of an open book begin fluttering when the fan is switched on. और यहाँ पे बताता भी है कि जो आपकी बुक अगर खुली हुई है आपके पंखे के नीचे तो उसके पेज क्या होंगे, फ्लटरिंग होंगे, यानी कि वो पेज बार-बार आपके पलटते रहेंगे और चेंज होते रहेंगे, क्योंकि वहाँ पे क्या हो रही है, वहाँ पे हवा आ रही है और हवा कैसे आ रही है, हमारे पंखे के पास से। The moving air make it possible for you to fly your kite. और जो हमारी चलती हुई हवा होती है वही हमारे लिए पॉसिबल बना पाती है कि जिसकी मदद से हम अपने पतंग को भी ऊपर उड़ा पाते हैं। ठीक है। Do you remember activity 3 in chapter 5 in which you separated the sand and sawdust by winnowing? और क्या आपको याद है जो हमने अपने चैप्टर 5 के अंदर स्टडी किया था अपनी विनोविंग प्रोसेस को, उसके अंदर बेसिकली हमने क्या किया था कि यहाँ पे एक लेडीज स्टूल के ऊपर खड़ी हो गई थी और उसने क्या किया, ऊपर से अपने जो ग्रेन्स थे उनको नीचे गिरा दिया और फिर जो यहाँ पे थोड़ा सा हवा हमारी ऐसे चल रही थी और हवा की वजह से क्या हुआ, जो उसके अंदर डस्ट पार्टिकल्स थे वो थोड़े दूर जाके गिर गए और जो हमारे ग्रेन्स थे वो यहाँ पे इकट्ठे हो गए। तो वो हमारा कैसे हो पाया, वो हमारी एयर की हेल्प से हो पाया, क्योंकि वहाँ पे हमारी एयर क्या चल रही थी, चल रही थी। Winnowing is more effective in moving air. और यहाँ पे बताता भी है कि जो हमारी विनोविंग प्रोसेस है वो तभी अच्छे से हो पाती है जब हमारी हवा क्या हो, चलती रहे। You may have notice that during storms the wind blow at a very high speed. और आपने नोटिस भी किया होगा जब कोई आंधी या फिर तूफान आता है तो जो आपकी हवा है वो तेज तेज चलने लग जाती है। It may even uprooted trees and blow out the roof tops. और यहाँ पे बताता भी है कि वो कई बार तो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है कि जो पेड़ होते हैं ना उनको भी यहाँ जड़ों से उखाड़ के फेंक देती है और जो आपके घर की छत होती है उसको भी बहुत बार गिरा देती है।
Have you ever played with a phirki? और क्या कभी आप किसी फिरकी के साथ खेले हैं? जैसे फिरकी यहाँ पे आपको दिखाई भी गई है। तो चलो आगे डिस्कस करते हैं फिरकी को भी। तो बच्चों सिंपली इस एक्टिविटी वन के अंदर आप सभी को बोलता है let's make a phirki of our own following this instruction shown in figure. तो यहाँ पे बताता है आप इस फिगर को ध्यान से देखो और अपनी खुद की फिरकी अपने घर पे बना लो। Hold the stick of the phirki and place it in different directions in an open area. और फिर बोलता है कि आप उस फिरकी को एक स्टिक के साथ में ऐसे पकड़ो और किसी ओपन एरिया, किसी ग्राउंड के अंदर चले जाओ और फिर उसको अलग-अलग डायरेक्शन के अंदर आप करके देखो अपनी फिरकी का फेस को। Move it a little back and forth, observe that what happens, does the phirki rotate. और फिर क्या करना है, आपको थोड़ा स्टिक को थोड़ा आगे लेके जाना है, फिर पीछे लेके आना है। इससे क्या होगा, आपको पता चलेगा कि आपकी फिरकी मूव कर रही है या फिर नहीं मूव कर रही है। What make a phirki rotate, moving air is not it. अब यहाँ पे आप सभी को बताता भी है कि आपकी फिरकी जो कैसे घूमना स्टार्ट कर जाती है और किसकी वजह से करती है। तो आपकी फिरकी एयर की मज-, वजह से ही तो स्टार्ट कर रही है ना मूव ना, मूव करना। ये तो आप यहाँ पे समझ चुके हैं क्योंकि आप बार-बार उसको आगे लेके जा रहे हैं, पीछे लेके आ रहे हैं, तो इसमें क्या हो रही है, बार-बार उसको एयर लग रही है और हमारी फिरकी जो है वो घूम रही है। Have you seen a weather cock? और क्या कभी आपने ये ऐसा वेदर कोक देखा है? ये हमारी हेल्प करता है बताने के लिए कि हवा किस डायरेक्शन के अंदर चल रही है और कैसी हमारी हवा की स्पीड है। It shows the direction in which the air is moving at that place. देखा, ये हमें यही बात बताता है कि हमारी हवा किस डायरेक्शन के अंदर चल रही है। जिस भी डायरेक्शन के अंदर हमारी हवा चल रही होगी उसी डायरेक्शन के अंदर इसका जो एरो था वो ऐसे हो जाएगा। ठीक है, तो चलो अब आगे देखते हैं। तो बच्चों अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है, is air present everywhere around us. क्या जो हवा है वो हमारे चारों तरफ और हर जगह प्रेजेंट है? क्लोज योर फिस्ट, आप क्या करो, अपनी मुट्ठी को बंद करो। What do you have in it, अब क्या आपको इसके अंदर कुछ महसूस होता है? नथिंग, आपको कुछ भी महसूस नहीं होता है। आप इसको देखो, एक बार चेक करो अपनी मुट्ठी को बंद करके। Try the following activity to find out. इसके लिए दोस्तों आपको पता चल जाएगा क्या आपको आपकी मुट्ठी के अंदर हवा महसूस होती है या नहीं होती है। बट वो बात तो आपकी बात की है, लेकिन उससे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं हमारी एक्टिविटी टू को और देखते हैं ये एक्टिविटी हमें क्या बात समझाना चाहती है। और आप इस एक्टिविटी को घर पे करके ज़रूर देखना, इससे आपको ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलने वाला है और ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल एक्टिविटी आपकी रहने वाली है। Take an empty one bottle, is it really empty और does it have something inside. और यहाँ पे आप सभी को बोलता है कि आप एक खाली बोतल लो और आपको क्या लगता है कि वो बोतल आपकी रियली में खाली है या फिर उस बोतल के अंदर पहले से कुछ चीज़ है। तो यार ये चीज़ तो हमें पता है कि उस बोतल के अंदर कुछ नहीं है, तो एयर तो हमारी ज़रूर की ज़रूर होगी ही होगी। अब इसी बात को यहाँ पे आप सभी को प्रूफ करने वाला है। Turn it upside down in something inside it now. और यहाँ पे आप सभी को बताता है कि फिर आप क्या करो, जो आपकी बोतल इसको ऐसे टेढ़ा कर दो, उल्टा कर दो, यानी समझ गए, एयर के साथ ही। Now dip the open mouth of the bottle into the bucket. और फिर क्या करो, ऐसे उस बोतल को पानी के अंदर डुबा दो।
Fill with water as shown in figure 15.4. Observe the bottle, does the water ever the enter the bottle? और फिर यहाँ पे आप सभी को बताता है कि आप ध्यान से देखो, क्या ये जो पानी है आसपास का आपकी बोतल के अंदर जा रहा है? तो यार ऐसे तो पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा मैं आपको ये बात बता देता हूँ। अब मानो ये हो गई आपकी बोतल, ठीक है, अब इसके अंदर एयर पहले से ही है, ठीक है, और ये हो गया आपका पानी यहाँ पे। अब ये पानी इसके अंदर क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि यार इसके अंदर एयर है, इस एयर को भी तो बाहर निकलना होगा ना, तभी तो पानी अंदर जा पाएगा। और यहाँ पे कोई रास्ता नहीं है पानी के पास बाहर जाने के लिए। अब देखते हैं आगे हमको क्या बात बोलना चाहता है। Now tilt the bottle slightly, does the water now enter the bottle. अब आप सभी को क्या बोलता है कि अपनी बोतल को थोड़ा टेढ़ा कर दो, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, और फिर आप चेक करो कि क्या पानी अब आपकी बोतल के अंदर एंटर हो रहा है। Do you see bubbles coming out of the bottle or hear any bubbly sound? Can you now guess what was in the bottle? और अब दोस्तों क्या बोलता है कि आपको कुछ बबल टाइप साउंड सुनाई देगी और फिर क्या होगा, जो आपका पानी था वो आपकी बोतल के अंदर जाना स्टार्ट हो जाएगा। Yes, you are right, it is air that was present in the bottle, the bottle was not empty at all. और यहाँ पे आप सभी को बताता है कि जो वास्तव में आपको लग रही थी कि आपकी बोतल खाली है, जबकि वो क्या थी, हवा के साथ में भरी हुई थी। और यहाँ पे पानी क्यों जाना स्टार्ट हो गया, आपके माइंड में अब ये क्वेश्चन भी आया होगा। तो यार क्या होता है, जब आपने अपनी बोतल को थोड़ा सा टिल्ट कर दिया ऐसे, तो यहाँ से तो पानी बढ़ना स्टार्ट हो गया और यहाँ से आपकी एयर को रास्ता मिल गया बाहर जाने का। तो चलो अब आगे देखते हैं। In fact, it was filled completely with air even when you turned it upside down. That is why you are notice that water does not enter the bottle when it is pushed in a inverted position, as there was no space for the air to escape. When the bottle was tilted, the air was able to come out in the form of bubble and water filled up the empty space that the air was occupied. This activity shows that the air occupies space. तो बच्चों यहाँ पे आप सभी को यही बात बताता है जो मैंने आपको पहले पहले समझा दी थी कि भाई जो आपकी बोतल ऐसे डायरेक्टली गई थी अंदर, तो आपकी जो बोतल के अंदर एयर थी उसको स्पेस नहीं मिला बाहर जाने के लिए, और जब आपने अपनी बोतल को थोड़ा सा टिल्ट कर दिया ऐसे तो उसको स्पेस मिल गया एयर को बाहर जाने के लिए, और फिर जहाँ पे एयर भरी हुई थी वहाँ पे क्या हो गया, आपका पानी भरना स्टार्ट हो गया। और इससे हमें क्या बात समझ में आती है कि जो हमारी एयर है वो भी क्या लेती है, स्पेस लेती है, मतलब कि स्पेस को ऑक्यूपाई करती है। अब ये बात यहाँ से प्रूफ हो जाती है और ये भी प्रूफ हो जाती है कि हमारी जो एयर है वो सभी जगह होती है, ठीक है। It fills all the space in the bottle, it is present everywhere around us. और यहाँ से ये बात भी प्रूफ हो जाती है कि जो हमारी हवा है वो हमारी एयर है वो सभी तरफ हमारे पास प्रेजेंट है और सभी जगह प्रेजेंट है।
Air has no colour and no one can see it through and one can see through it, it was transparent. और यहाँ पे बताता है कि जो हमारी हवा है उसका कोई भी कलर नहीं होता और वो हमारी टोटली ट्रांसपेरेंट होती है, उसके अंदर से आर पार कोई भी इंसान देख सकता है। Our earth is surrounded by a thin layer of air. और यहाँ पे बताता भी है कि जो हमारी अर्थ है, अब ये हो गई दोस्तों हमारी अर्थ, इसमें क्या है, ये हमारी थोड़ी सराउंड है थिन, यानी कि पतली सी लेयर, किसकी लेयर के साथ में, एयर की लेयर के साथ में। This layer extended up to many kilometres above the surface of the earth and is called atmosphere. अब दोस्तों यहाँ पे बताता है कि ये तो हमारी अर्थ हो गई और ये इसके चारों तरफ हमारी क्या हो गई, एयर। और जो ये एयर है हमारी अर्थ से कुछ किलोमीटर ऊपर तक फैली हुई होती है और जो पूरी एयर और अर्थ के बीच का गैप होता है जिसमें हमारी हवा हो गई, गैसेस हो गई, इस सभी को हम क्या बोलते हैं, atmosphere. As we move higher in the atmosphere the air gets rarer. और यहाँ पे आप सभी को बताता भी है कि जैसे जैसे आप अर्थ से ऊपर जाते जाएंगे क्या होगा, जो आपकी एयर थी वो वहाँ पे कम होती जाएगी धीरे धीरे। Now can you think mountaineers carry oxygen cylinder with them while climbing the high mountains. और यहाँ से आपको ये बात भी समझ में आ गई होगी, जो ये आपके माउंटेन क्लाइंबर्स होते हैं जब ये हाई हाइट के ऊपर जाते हैं तो अपने साथ में ये सिलेंडर क्यों लेके जाते हैं ऑक्सीजन का, क्योंकि यार जैसे जैसे ये ऊपर जाते जाएंगे हमारी क्या होगी, एयर कम होती जाएगी। तो चलो भाई अब आगे देखते हैं। तो बच्चों अब आता है हमारा next topic, what is air made up of. बच्चों वैसे आपको क्या लगता है कि जो हमारी हवा है वो किसी चीज़ से मिलके बनी हो सकती है? तो जी हाँ, वो भी किसी चीज़ से मिलके बनी है और उस चीज़ को हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। Until the 18th century, people thought that the air was just one substance. और यहाँ पे बताता है कि हमारी जो 18th century थी ना, तब तक लोग क्या सोचते थे कि जो हमारी एयर है वो एक सब्सटेंस है, वो ऐसे ही रहती है। Experiments have proved that it is really not so. और जो हमारे साइंटिस्ट ने फिर एक्सपेरिमेंट किए उससे ये बात प्रूफ हो गई कि हमारी एयर कोई एक खुद का सब्सटेंस नहीं है, जबकि वो भी एक किसी सब्सटेंस से मिलके बनी हुई है। So air is a mixture of gases. और यहाँ से हमें क्या बात समझ में आती है कि जो हमारी हवा है वो बहुत सारी गैसेस का क्या है, मिक्सचर। ये तो हो गई हमारी एयर और ये क्या है, हमारी गैसेस का मिक्सचर, ठीक है। What kind of a mixture is it, और ये जो हमारी एयर है किस टाइप का मिक्सचर है। Let us find out about some of the major component of the mixture one by one. तो चलो यार स्टडी करते हैं कुछ हमारे कंपोनेंट्स को जिनसे मिलके हमारी जो हवा है वो बनी होती है। लेकिन यार आज के पार्ट में इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक जरूर करना और मैं आप सभी के लिए सेकंड पार्ट जल्दी ही लेके आऊँगा। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना ताकि आप वीडियो को मिस बिल्कुल भी ना कर पाएँ।